नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं V H news, मैं हूं आपके साथ हेमंत। दोस्तों, क्रिकेट के भगवान कहे जाने वाले मशहूर पूर्व भारतीय क्रिकेटर यानी कि सचिन तेंदुलकर कोरोना के चलते अस्पताल में भर्ती हुए हैं, जिसकी जानकारी सचिन तेंदुलकर ने खुद ट्वीट करके दी। इसके बाद देश ही नहीं बल्कि विदेशों में भी लोग सचिन के जल्द स्वस्थ होने की कामना कर रहे हैं। और इसी कड़ी में Pakistan के पूर्व क्रिकेटर यानी कि वसीम अकरम ने भी सचिन के लिए संदेश भेजा है और जल्द से जल्द ठीक होने की दुआ भी उन्होंने की है। Pakistan के पूर्व तेज गेंदबाज यानी कि वसीम अकरम ने सचिन की सेहत की सलामती की दुआ करते हुए उनके डेब्यू मैच को याद किया। अकरम ने ट्वीट कर लिखा कि जिस अंदाज में आपने उस सोलह वर्ष की छोटी उम्र में बड़े बड़े गेंदबाजों के छक्के छुड़ा दिए थे, तो मुझे यकीन है उसी तरह आप कोविड को भी बाउंड्री पार भेज देंगे और जल्द स्वस्थ होकर लौटेंगे। बता दें कि सचिन ने अस्पताल में भर्ती होने की जानकारी देते हुए ट्वीट कर लिखा था कि डॉक्टरों की सलाह पर मैं अस्पताल में भर्ती हो गया हूं। मैं जल्द ही अस्पताल से ठीक होकर वापस लौट आऊंगा। आप सभी लोग मेरे लिए प्रार्थना कर रहे हैं, इसके लिए मैं आप सभी को धन्यवाद देता हूं। इसके अलावा सचिन ने दो हज़ार ग्यारह वर्ल्ड कप की दसवीं वर्षगांठ पर सभी भारतीयों और साथी खिलाड़ियों को बधाई भी दी है। यहां आपको यह भी बता दें कि सचिन तेंदुलकर ने हाल ही में world road safety T twenty series में हिस्सा लिया था। उनको कोरोना पॉजिटिव होने के बाद उनके साथ इस सीरीज में खेलने वाले तीन और पूर्व क्रिकेटर यानी कि यूसुफ पठान, एस बद्रीनाथ और इरफान पठान को भी कोरोना हो गया था। वो सभी अभी होम क्वारंटाइन हैं। खैर दोस्तों, आप सचिन तेंदुलकर को भी कुछ कहना चाहते हैं, उनके बेहतर सलामती के लिए कोई संदेश देना चाहते हैं तो जरूर कमेंट बॉक्स में कहें। धन्यवाद।